नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप सभी का स्वागत है the next gen में। तो आज के वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने instagram के डिलीटेड Chats को रिकवर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो Chats रिकवर करने के लिए किसी भी तरह का थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का हम लोग यूज़ नहीं करने वाले हैं। बिल्कुल जेन्युइन तरीका बताऊंगा जो कि आपको instagram देता है Chats को रिकवर करने के लिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को एक बात बता देता हूं, अगर आपका instagram अकाउंट थोड़ा पुराना है तो थोड़ा टाइम लग सकता है आपके Chats आने के लिए, बट अगर आपका नया अकाउंट है तो उसमें ज़्यादा कुछ आपका डेटा नहीं होता है तो वो जल्दी आ जाता है। तो चलिए आप सभी को लेके चलता हूँ अपने फ़ोन के स्क्रीन पे। तो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपने फ़ोन के स्क्रीन पे। तो सबसे पहले मैं आप सभी को instagram अकाउंट पे ले जाकर दिखा देता हूँ। तो ये रहा मेरा अकाउंट, बट मैं इसमें आप सभी को ट्राई करके नहीं दिखाने वाला हूँ। मैं और एक अकाउंट है मेरा, मैं उसमें आप सभी को ट्राई करके दिखाने वाला हूँ। तो मैं सबसे पहले उस अकाउंट पे चले जाता हूँ। तो ये रहा मेरा दूसरा अकाउंट, आप सभी देख ही सकते हैं। तो यहाँ से मैं सबसे पहले अपने आप को मैसेज कर देता हूँ। अब आपको इसे बैक कर देना है और यहाँ पर आपको प्रोफाइल का आइकन दिखेगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको थ्री लाइंस दिखेंगे, आपको इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर योर एक्टिविटी का ऑप्शन यहाँ पर दिखेगा, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको डाउनलोड योर इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन आ रहा होगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी डाल देना है। तो जिस भी ईमेल आईडी में आपको इन्फॉर्मेशंस को डाउनलोड करना है, आपको सिंपली यहाँ पर एंटर कर देना है वो ईमेल आईडी। तो यहाँ पर मैं अपना ईमेल आईडी एंटर कर देता हूँ यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब आपसे आपका अकाउंट का पासवर्ड मांगेगा, तो आप यहाँ पर इंटर कर दीजिए अपना पासवर्ड। पासवर्ड डालने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पर देख सकते हैं एक पॉपअप आ चुका है, you can't request another download, it can take up to 14 days to collect this data and send it to you, and you can only request a file every 4 days, please wait before requesting another download. In short ये यही कहना चाह रहा है कि 14 दिन भी लग सकते हैं आपके डेटा को कलेक्ट करने के लिए। एंड जब तक आपका डेटा नहीं आ जाता अपने ईमेल आईडी में, तब तक आप दूसरा रिक्वेस्ट ना डालें अपने डाउनलोड करने के लिए इन्फॉर्मेशन को। तो यहाँ पर सिंपली आपको ओके पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपका रिक्वेस्ट हो चुका था, तो यहाँ पर हम लोग क्रॉस पे क्लिक कर देंगे एंड यहाँ पर बैक चले जाएंगे। अब आपके ईमेल आईडी पे आपका जो डेटा है वो आ जाएगा, तब तक के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं अभी चेक कर लेता हूँ कि आया है या नहीं। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख ही सकते हैं कि मेरा डेटा जो भी था instagram का वो यहाँ पर आ चुका है और ये संग संग आ गया। ऐसा क्यों, वो भी मैं आप सभी को बता देता हूँ, क्योंकि ये मेरा न्यू अकाउंट है, इससे मैंने किसी के साथ भी चैट नहीं किया था, यानी कि इस अकाउंट में ज़्यादा डेटा ही नहीं था जो कि instagram को टाइम लगे कलेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पर मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको डाउनलोड इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है।
और यहाँ पर आपको instagram पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पर जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं उसको क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपको लॉगिन करने बोलेगा तो आपको सिंपली इसे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद ये पेज खुल जाएगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है डाउनलोड इन्फॉर्मेशन पे। तो देखिए यहाँ पर डाउनलोड होने शुरू हो गया है। यहाँ पर मैं आप सभी को दिखा सकता हूँ और यहाँ पर आप सभी लोग देख ही सकते हैं कि ये जिप फाइल में है, तो आपको इसे अनजिप करना पड़ेगा। तो अनजिप करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल्स टू यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। और एंड इन केस अगर आपका एम आई का फ़ोन नहीं है और यहाँ पर अगर आपका ऑप्शन नहीं आ रहा है एक्सट्रैक्ट का, तो आपको इसके लिए प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन का डाउनलोड करना पड़ेगा, जिसको मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप सभी को बहुत सारे एप्लीकेशंस दिख जाएंगे, आप जो भी एप्लीकेशन चाहे यूज़ कर सकते हैं अपने फ़ाइल को अनजिप करने के लिए। एंड अगर आपके फ़ोन में पहले से ही दिया गया है ये ऑप्शन, तो आप किसी भी तरह के एप्लीकेशन का यूज़ ना करिए। तो आपको इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो एक्सट्रैक्टिंग फिनिश हो चुका है। अब यहाँ पर आप सभी को दिखा देता हूँ मेरा एक्सट्रैक्टेड फाइल्स। तो यहाँ पर देख ही सकते हैं विजुअलाइजर्स कैफ़े 8 करके यहाँ पर बन चुका है। मैं सिंपली इस पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर देखिए आप सभी को बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको मैसेजेस पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको इनबॉक्स पे दिख जाएगा, तो आपको इनबॉक्स पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर सारा का सारा अकाउंट दिखा देगा जिससे मैंने चैट किया था। तो मैं अपना शुभम वाले अकाउंट से चैट किया था, तो मैं उस पर टैप कर देता हूँ और यहाँ पर देखिए मैसेज एच टी एम एल में आ चुका है। आपको इस पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर कोई भी ब्राउज़र पे आपको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख ही सकते हैं कि सारे के सारे जो भी मैसेजेस थे वो यहाँ पर आ चुके हैं। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। तो मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।